नमस्ते, welcome to Raunak embroidery. Raunak embroidery design software training part 1 को आप सभी को स्वागत है। मैंने इससे पहले तेलुगु में डिज़ाइन ट्रेनिंग का वीडियो बनाया था, क्योंकि मैंने जो मशीन दे रहा हूँ पूरा साउथ इंडिया में ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा मैं साउथ इंडिया में मैं मशीन का सप्लाई करता हूँ। तो नॉर्थ इंडिया में भी थोड़ा बहुत अभी मैं सप्लाई करना शुरू किया हूँ। तो ये जो मशीन है, ये मशीन मैंने जिनको दे रहा हूँ उनको सॉफ्टवेयर डिज़ाइनिंग और ट्रेनिंग वगैरह वगैरह सब मैं मेरा इंजीनियर भेज के करवाता हूँ। तो मैंने जिनको दिया हूँ ये मशीन तेलुगु में वीडियो बनाया, इसका बाद अभी हिंदी में बना रहा हूँ, इसका बाद तमिल और दूसरे दूसरे लैंग्वेज में वीडियो बनाऊंगा, ताकि मेरा कस्टमर को कोई भी दिक्कत होना नहीं चाहिए। मेरा कस्टमर का एक भी दिक्कत कस्टमर सामना नहीं करना चाहिए, इसीलिए मैं हर लैंग्वेज में मैं वीडियो बनाता हूँ। पहले मैं तो आपसे, आप सभी से क्षमा प्रार्थना करता हूँ, इसलिए कि इतना टेंशन में मैं क्या बोल रहा हूँ और मेरा मानसिक जो है ना, मतलब कोई सोच के मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ कि ये सब बोलना चाहिए, ये सब नहीं बोलना चाहिए। जब भी मेरे को पाँच मिनट का टाइम या दस मिनट का टाइम मिलता है, मैं थोड़ा वीडियो बना देता हूँ आप लोग का मदद के लिए। तो कोई बोलने में अगर कोई गलती हो तो आप मेरे को माफ़ कर दीजिएगा, छोटे भाई समझ के। तो मैंने single head, double head, multi head और टेबल टॉप एम्ब्रॉयडरी ये सारा मैंने सेल करता हूँ। और मेरा सर्विसिंग का बारे में मेरा कस्टमर को आप पूछ सकते हो। मेरा रेस्पॉन्स ट्वेंटी फोर इंटू सेवन में हर कस्टमर को रेस्पॉन्स देता हूँ। और मशीन में कोई दिक्कत आए ऑडियो कॉल वीडियो कॉल का सपोर्ट भी देता हूँ। और इंजीनियर आपका पास भिजवा के वो सब सॉर्ट आउट करके देता हूँ। मेरे से जो मशीन लेते हैं उनको एक साल का वारंटी का साथ डिज़ाइनिंग सॉफ्टवेयर वगैरह सब मैं फ्री में देता हूँ। तो आपको अगर मशीन लेना है, छोटा मशीन हो या बड़ा मशीन हो, घर में रखना हो या दुकान में रखना हो, तो आप मेरे को कॉल करिएगा। मैं इतना जोर करके बोल सकता हूँ कि मेरा जैसा सर्विसिंग इंडिया में कोई दे नहीं सकता है। ये मेरा हंड्रेड परसेंट दावा है, क्योंकि हमारा जो रौनक एम्ब्रॉयडरी टीम वो कस्टमर का छोटा सा भी छोटा प्रॉब्लम हो तो हम सबने मिलके उनका सल्यूशन निकाल के उनको प्रॉब्लम से बाहर निकालते हैं। तो चलिए, इतना लंबा वीडियो बनाऊंगा तो आप भी बोरिंग हो जाएंगे। चलिए अभी मुद्दे पर आते हैं। मैं ये पार्ट 1 में आपको ये बताना जा रहा हूँ कि ब्लाउज डिज़ाइन अगर छोटा आधा आधा डिज़ाइन अगर आपका पास हो तो आप उसको जॉइंट करके कैसा बड़ा मशीन में चला सकते हो। आधा आधा ब्लाउज डिज़ाइन इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपका पास छोटा मशीन होगा, ब्रदर और उषा का छोटा मशीन होगा तो उसमें आधा आधा ही डिजाइन चलता है, जैसा कि बैक पार्ट दो दो पार्ट में डिजाइन चलता है। इसीलिए कि वो मशीन छोटा होता है, उसमें एक ही साथ में डिजाइन बन नहीं पाता है। उसमें आप एक डिजाइन पूरा ब्लाउज का डिजाइन अगर आप बनाएंगे तो एक दिन आपको लग जाता है। इसीलिए कस्टमर हमारा पास बड़ा मशीन लेते हैं, तो उनका पास जो डिज़ाइन, मैंने तो डिज़ाइन उनको फ्री में देता हूँ, फिर भी उनका पास जो डिज़ाइन रहेगा छोटा मशीन का डिज़ाइन, उन्होंने अगर वही डिज़ाइन को जॉइंट करके बड़ा मशीन में चलाना आ, उनका मतलब चलाना चाहते हैं, और वो वो डिज़ाइन भी आपको चलाना ज़रूरी है, क्योंकि वो सब डिज़ाइन आपको वेस्ट होना नहीं चाहिए, वेस्ट होने नहीं दूंगा मैं, इसलिए ये ट्यूटोरियल मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। तो आप वो, वो सब डिज़ाइन में आप जॉइंट करके बड़ा मशीन में लगा सकते हो। और मेरा मशीन में डिज़ाइन आप एक कम्प्लीटली ब्लाउज डिज़ाइन बनाने के लिए आपको एक दो से ढाई घंटा में आपको एक डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं, कैसा डिज़ाइन जॉइंट करते हैं। तो पहले मैं फाइल फाइल का ऊपर क्लिक किया, उसका बाद ओपन का ऊपर क्लिक किया। डेस्कटॉप में मैंने एक चांदनी नाम में एक फोल्डर रखा हूँ, वही फोल्डर में एक डिज़ाइन लेके मैं आपको ज्वाइन करके दिखाता हूँ। ये इसमें डिज़ाइन पार्ट पार्ट है, इसमें एक डिज़ाइन लेकर आपको ज्वाइन करके बताता हूँ। नंबर वन का ऊपर डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद मेरे को एक फुल नेक का एक डिज़ाइन दिखा रहा है ईएमबी फाइल में। तो ये इसीलिए एक ही डिज़ाइन दिखा रहा है कि नीचे में डिज़ाइन फाइल ईएमबी करके नीचे में है, इसलिए आपको ईएमबी फाइल जो है वही फाइल ही आपको दिखाएगा। तो इसमें डीएसटी फाइल भी इसमें है, तो ये आपको नहीं दिखा रहा है। डीएसटी फाइल, ये सारा फाइल दिखने के लिए आपको इसका ऊपर क्लिक करिए, ऑल फाइल का ऊपर क्लिक करिए। अभी देखिए सारा डिज़ाइन ओपन हो गया। ये 700 फ्रंट, ये फ्रंट का डिज़ाइन है, इसको ज्वाइंट करने का कोई ज़रूरत नहीं है और हैंड का भी कोई ज़रूरत नहीं है ज्वाइंट करने का। ये जो होता है लेफ्ट और राइट, क्योंकि ये दोनों डिज़ाइन आपको छोटा मशीन में चल जाएगा। तो ये जो दो डिज़ाइन है इसको आधा आधा ही करके चलाते हैं, तो इसको मैं ज्वाइंट करना बता रहा हूँ। पहले मैं लेफ्ट पार्ट ले रहा हूँ, ओपन कर रहा हूँ। लेफ्ट पार्ट ओपन करने के बाद अभी देखिए लेफ्ट का पार्ट ओपन हो गया। तो इसको मैंने कंट्रोल ए कीबोर्ड में प्रेस किया, कंट्रोल ए प्रेस करके कंट्रोल सी प्रेस कर रहा हूँ। Control A means all select, control C means copy. तो ऑल सेलेक्ट करके मैं कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद इसका राइट पार्ट में ओपन करता हूँ। फाइल में क्लिक करके ओपन क्लिक किया, ओपन क्लिक करके राइट पार्ट क्लिक किया, राइट पार्ट भी ओपन किया। राइट पार्ट ओपन करके मैंने क्या करूँगा, राइट पार्ट को ऑल सेलेक्ट कर दूंगा, कंट्रोल ए दबा के थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ, करके इसको थोड़ा सा बाजू में ले लेता हूँ, इसीलिए कि दूसरा पार्ट जब मैं पेस्ट करूँगा इसका ऊपर जॉइंट हो जाए, इसलिए मैं पहले से थोड़ा इसको साइड में ले लिया। अभी कंट्रोल we दबाया, control V for van, कंट्रोल भी दबाने के बाद पेस्ट होगा। कंट्रोल भी मतलब पेस्ट होगा, वो डिजाइन वो जो मैं कॉपी किया था लेफ्ट वाला पार्ट वो अभी पेस्ट हो जाएगा। अभी देखिए वो वाला पार्ट पेस्ट हो गया। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करके माउस में क्लिक करके देखिए मैं माउस क्लिक किया लेकिन डबल क्लिक हो गया, सिंगल क्लिक ही करना है, गलती से डबल क्लिक हो गया। तो इसको फिर जूम कर लेता हूँ और थोड़ा इसको नीचे ले लेता हूँ, इसको जूम कर लेता हूँ। अभी सिंगल क्लिक किया करके इसको माउस लेफ्ट क्लिक पकड़ के पूरा इसको जॉइंट कर लेता हूँ, डिजाइन पे जॉइंट कर लेता हूँ। अभी भी सही तरीके से जॉइंट नहीं हुआ है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है। मैं इसको कीबोर्ड में जो एरो सिंबल है उसको थोड़ा दबा के नीचे ले आ रहा हूँ। देखिए और थोड़ा नीचे लेकर आ जा रहा हूँ। मैं कोई प्रैक्टिस करके आपको नहीं बता रहा हूँ कि ऐसा बोलना चाहिए वैसा बोलना चाहिए, इसलिए मेरा लैंग्वेज में थोड़ा जैसा कि आ, आ, जो प्रैक्टिस करने के बाद जो आपको जो लाइन में बोला जाता है वो मैं बोल नहीं पा रहा हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ कि आप समझ जाएंगे। तो मैं डिज़ाइन करके आपको बता रहा हूँ। देखिए थोड़ा अब इसको जॉइंट कर ले रहा हूँ डिज़ाइन को, और थोड़ा जॉइंट होगा और थोड़ा नीचे लेकर आ जा रहा हूँ। देखिए ये जॉइंट हो गया है, ठीक है, ये डिज़ाइन जॉइंट हो गया है। सॉरी मैं आपको बीच में मेरा कॉल आ गया था, इसलिए मेरे को कभी भी टाइम नहीं मिलता। ठीक है, वो सब छोड़िए। अभी ये इसको जॉइंट कर लिया हूँ। अभी देखिए इसको जॉइंट करने के बाद जीरो दबाने का, जीरो कीबोर्ड में जीरो दबाएंगे तो ये फुल स्क्रीन साइज आता है। तो मैं जीरो दबाया कीबोर्ड में फुल स्क्रीन साइज आया। 1 दबाने से ओरिजिनल साइज आता है और जीरो दबाने से फुल स्क्रीन साइज आता है। मैं जीरो दबा के आपको डिजाइन दिखा दिया। अभी देखिए ये डिजाइन ऐसा है। तो इसको एक एक कलर में कट पेस्ट करना पड़ेगा, एक एक कलर को कट पेस्ट करना पड़ेगा। इसलिए कट पेस्ट करना पड़ेगा कि ये जो डिजाइन मैंने जॉइंट किया पूरा, ये देखिए ये, ये कलर चलेगा इधर से चल के यहाँ तक ख़त्म होना चाहिए। अगर कट पेस्ट नहीं करूँगा वैसा नहीं चलेगा। मैं आपको ल-, चला के दिखा देता हूँ। टी फॉर तमिलनाडु दबा के, shift R, R for Rajasthan दबा के मैं आपको इसको चालू करके दिखा देता हूँ। देखिए कट पेस्ट, इसको ये डिजाइन को मैं कट पेस्ट नहीं किया हूँ कलर वाइज, तो इसलिए ये रनिंग कैसा होगा देखिए। ये कलर चला, फिर दूसरा कलर फिर चालू हो गया। ये पार्ट चालू नहीं होके वही पार्ट में एक कलर ख़त्म होके फिर दूसरा कलर चालू हो रहा है। अभी देखिए, अब ये तीसरा कलर भी चालू हुआ। मतलब इसका मतलब मतलब ये पार्ट पूरा ख़त्म होने के बाद फिर दूसरा पार्ट आएगा। ऐसा होगा तो आपको टाइम वेस्ट बहुत होगा, जंपिंग भी बहुत होगा, और आपका जो है ना डिजाइन जो आप मशीन में चलाते हो ना, आपको दिक्कत बहुत सारा दिक्कत आएगा आपको। तो ये सब दिक्कत नहीं होने के लिए आपको कट पेस्ट करना होगा। अभी देखिए फिर दूसरा ये पार्ट स्टार्ट हुआ, तो मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। कट करके टी दबा देता हूँ। टी दबाने के बाद व्यू का ऊपर क्लिक करता हूँ, व्यू बाई कलर पे आता हूँ, एक नंबर कलर को सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल ए दबा के कंट्रोल एक्स कंट्रोल we दबाया। कंट्रोल एक्स मतलब कट, कंट्रोल we मतलब पेस्ट। तो एक कलर कट पेस्ट हो गया। फिर व्यू आया, व्यू बाई कलर, फिर दूसरा कलर पे आया, दूसरा कलर पे आके control A control X control V, ये भी मैंने कट पेस्ट कर लिया, ठीक है। फिर तीसरा कलर पे आता हूँ, व्यू बाई कलर, तीसरा colour, control A control X control V, cut paste, okay. फिर चौथा कलर पे आता हूँ, व्यू बाई कलर, चौथा कलर पे आया, फिर control A control X control V, ये चार कलर मैंने कट पेस्ट कर लिया। अभी सारा कलर सेलेक्ट करके ओके दबा देता हूँ। अभी देखिए ये डिजाइन कट पेस्ट करने के बाद रनिंग कैसा होगा दिखा देता हूँ। टी दबाइए, शिफ्ट दबाइए, आर दबाइए, एंटर दबा के मैं उसको प्ले कर रहा हूँ। अभी देखिए एक कलर अभी चालू हुआ। ये डिजाइन में तो जंपिंग रहेगा क्योंकि ये डिजाइन डीएसटी में है। अभी देखिए ये ये साइड ख़त्म होने के बाद ये साइड अभी चलने शुरू हो गया। इसीलिए डिजाइन में जंपिंग होगा कि ये डीएसटी फाइल है, इसमें हम कोई करेक्शन नहीं कर सकते हैं, स्टार्टिंग पॉइंट एंडिंग पॉइंट रख नहीं सकते हैं, लेकिन जितना हो सके हम हमसे उतना तो कर सकते हैं ना। जैसे कट पेस्ट वगैरह करके इसको ऑर्डर वाइज चला सकते हैं। तो देखिए अभी ये एक कलर ख़त्म होता है, पूरा कम्प्लीटली एक पार्ट का साथ ये कलर ख़त्म होता है, फिर दूसरा कलर शुरू होता है, फिर तीसरा कलर शुरू हुआ। अब देखिए मैं फास्ट फॉरवर्डिंग करके दिखा देता हूँ। देखिए ये ऐसा आपको जो है पूरा कम्प्लीटली डिजाइन चलेगा, ठीक है। अब ये कट पेस्ट कर लिया, इसको मैंने कट पेस्ट करने के बाद मशीन पे चलाने के लिए आ, सेव करना होगा। तो कैसा सेव करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अभी इससे पहले मैं आपको सेंटर पॉइंट कैसा लगाते हैं वो बता देता हूँ। स्टिचिंग का ऊपर क्लिक करिए, स्टिचिंग का ऊपर क्लिक करने के बाद ऑटो स्टार्ट एंड एंड का ऊपर क्लिक करिए। अभी यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट एंडिंग पॉइंट आप मतलब सेंटर पॉइंट कहाँ पे रखना है वो आप चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपका हिसाब से कोई कोई नीचे रखते हैं सेंटर पॉइंट, कोई कोई साइड में रखते हैं, कोई कोई सेंटर में रखते हैं। तो ज़्यादातर सेंटर पे जो नीचे पे सेंटर पॉइंट ज़्यादा लोग रखते हैं, तो ये नीचे में रखा तो सेंटर पॉइंट यहाँ पे आ गया। हम डिजाइन मशीन में डालने के बाद सेंटर पॉइंट नीचे से सेंटर पॉइंट लेके हम चालू कर सकते हैं। तो ये सेंटर पॉइंट हो गया। इसको सेव करने के लिए फ़ाइल पर आएँगे, सेव एज पे क्लिक करेंगे। मशीन में चलाने के लिए हमको डीएसटी फॉर्मेट का ज़रूरत होता है। डीएसटी ताजिमा डीएसटी फॉर्मेट पे सेव करके पेन ड्राइव में भर के मशीन में चला सकते हैं। अगर ये डिज़ाइन हमने जॉइंट करके सेव करना है कंप्यूटर में रखने के लिए तो ईएमबी में रख सकते हैं। ईएमबी ओरिजिनल फ़ाइल होता है। तो मैंने अभी डीएसटी फॉर्मेट में सेव करके दिखाता हूँ। ताजिमा डीएसटी फॉर्मेट में सेव किया, इसका नाम मैं लगा देता हूँ, ट्रिपल आर लगा लेता हूँ, तो सेव कर देता हूँ। ये डिज़ाइन सेव हो गया डीएसटी फॉर्मेट में। अभी दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे चांदनी का फोल्डर जो था वहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। हम्म, ये देखिए चांदनी का फोल्डर है। तो एक नंबर फोल्डर पर आया तो आर आर डी एस टी देखिए, आर आर डी एस टी, इसको आप पेन ड्राइव में कॉपी करके मशीन में ले जाकर डालने से ये आपको रनिंग हो जाएगा। और इसका साइज़ वगैरह कैसा क्या चेंज करते हैं ये दूसरा पार्ट में बताता हूँ। बताने में अगर जो भी गलती है छोटा भाई समझ के माफ़ कर दीजिए, सॉरी। और दूसरा पार्ट में मैं अलग कुछ लेकर आऊँगा, ठीक है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करिए, मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। और आपका दोस्त और कोई है जैसा कि उनको जानकारी चाहिए तो उनको शेयर कर दीजिएगा। और आपको मशीन ख़रीदना है तो आप मेरे को कॉल करिए, मैं आपको अच्छे दाम में अच्छे मशीन दूंगा। और हमारा सर्विसिंग, हमसे मशीन लेने के बाद आप लॉस में नहीं, आपको कोई लॉस नहीं होगा, प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा, ठीक है। Thank you sir.